जी साहब डिटर्जेंट पाउडर आपके कपड़ों को चमकाए, बिल्कुल सफ़ेद बनाए। खिले सफ़ेदी चमके रंग जब हो साहब डिटर्जेंट का संग। कंपनी का प्रोडक्ट, क्वालिटी का प्रोडक्ट, एक खरीदो एक मुफ्त पाओ। अपने कपड़ों में जान से डाल दो और बहुत सुंदर खुशबू पाओ। बच्चों, ऐसे बहुत सारे Advertisements आपने टीवी के अंदर ब्रेक में और कुछ प्रिंटेड पैम्फलेट्स के तरीके से लगे हुए भी देखे होंगे। तो आज हम सीखेंगे कि इस तरह के Advertisements को कैसे बनाया जाता है। एक्चुअली बच्चों, राइटिंग स्किल में हमारा बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है जो हर क्लास में आता है, वो है एडवर्टीजमेंट। बहुत तरीके के होते हैं Advertisements, मैं आपको आगे बताऊंगी। उनमें से एक प्रोडक्ट का मैंने आपको भी करके बताया कि कैसे एक सर्फ का हम विज्ञापन करें, क्या-क्या उसकी खूबियाँ बताएं। तो ये सब चीज़ आज हम सीखेंगे। बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है हमारा वीडियो। तो चलिए शुरू करते हैं writing skills advertisements with me Pooja Sharma, lecturer in English, government senior secondary school Parnala, block Bahadurgarh, district Jhajjar. Advertisements, विज्ञापन, इश्तिहार। तो समझ तो आप गए बच्चों में किस चीज़ के बारे में बात कर रही हूँ। फिर भी एडवर्टीजमेंट क्या होता है? An advertisement is a kind of public notice asking for or offering services or buying and selling property, goods etcetera. बच्चों, जो शुरू में मैंने आपको करके बताया जी साहब डिटर्जेंट पाउडर का, वो एक प्रोडक्ट का विज्ञापन था, प्रोडक्ट का एडवर्टाइजमेंट था, या शॉर्ट में बोलूँ तो प्रोडक्ट का ऐड था। लेकिन बहुत सारी चीज़ें होती हैं इंग्लिश के अंदर प्रोडक्ट के अलावा भी बेचने के लिए। जैसे आपको किसी की सर्विसेज की रिक्वायरमेंट है, किसी व्यक्ति कोई टीचर चाहिए आपको, या आपको खुद को नौकरी चाहिए, आपको अपना घर बेचना है, फ्लैट बेचना है, आपको कोई फ्लैट किराए पर लेना है, आपको मैट्रीमोनियल एड्स भी होते हैं बच्चों, वर चाहिए, वधू चाहिए, आपने आमतौर पर संडे न्यूज़पेपर्स के अंदर देखे होंगे। तो बहुत तरीके के Advertisements हैं जो नाइन टू ट्वेल्थ क्लास और आगे कॉलेज लेवल पर भी पूछे जाते हैं। हर बार पेपर में एक चार नंबर का क्वेश्चन आता ही आता है Advertisements बनाने का। और ये बिल्कुल आसान है बच्चों, इतने आसान कि आज आप इस वीडियो को ध्यान से देख लेंगे तो आपके बिल्कुल भी मार्क्स नहीं कटने वाले हैं, I am sure. मैंने, मैं आपका, आपको नाइन Advertisements दूंगी, प्रॉपरली समझाऊंगी, और बच्चों उन नाइन में से ही पेपर में हमेशा Advertisements आ जाते हैं। नाइन में से कोई ना कोई एक आपके पेपर में ज़रूर आ जाएगा। ये मैंने जो इतने सालों से हरियाणा बोर्ड के मैं पेपर्स देख रही हूँ, इवन सीबीएसई बोर्ड में भी यही Advertisements रिपीट होते हैं बार बार। तो आप उनको मेरे साथ ध्यान से कर लेंगे और आप हमेशा सिक्योर करेंगे फुल मार्क्स इन Advertisements. तो I think Advertisements, विज्ञापन, इश्तिहार या ऐड आपको क्लियर है क्या होता है। आगे चलते हैं।
पर्पस क्या होता है बच्चों इनका, विज्ञापन देने का पर्पस क्या होता है? अब आप देखिए कि कोई छोटा बच्चा है, मेरा बच्चा भी काफ़ी छोटा है, अब कोई कार्टून देख रहा है, बीच में विज्ञापन आता है चॉकलेट का, चॉकलेट की खूबियाँ बताई जाती हैं, चॉकलेट को खाते हुए लोगों को दिखाया जाता है, तो उस बच्चे का जो टीवी देख रहा है उसका मन करता है कि मैं भी यही खाऊं। सोया मिल्क का ऐड देखता है, मेरे को मम्मा यही पीना है, यही मिल्क पीना है। तो बच्चों विज्ञापन इस तरह की चीज़ होती है कि हम उसको देखें और उस चीज़ को लेने के लिए प्रेरित हो जाएं, वो काम करने के लिए उत्सुक हो जाएं। तो ऐसा ही कुछ होना चाहिए एडवर्टाइजमेंट। तो पर्पज़ समझते हैं। An advertisement attracts immediate attention of the public. तो सबसे पहले तो वो ध्यान आकर्षित करे पब्लिक का, ध्यान जाए उस चीज़ की तरफ जिसका विज्ञापन हो रहा है। It is very potent tool for promoting sales और सर्विसेज। अगर आपको किसी चीज़ की सेल बढ़ानी है, सर्विस बढ़ानी है, तो सबसे इंपॉर्टेंट साधन है आप उसकी अच्छी सी विज्ञापन डाल दें। It is used to influence the minds, tastes and even motives of the masses. लोगों के मोटिव्स, लोगों के टेस्ट और लोगों के माइंड को कंट्रोल करने के लिए, इन्फ्लुएंस करने के लिए विज्ञापन बनाए जाते हैं कि वो विज्ञापन देखकर इतने उत्साहित हो जाएं, इतने एनकरेज हो जाएं उस चीज़ को बाय करने के लिए, ताकि उस चीज़ की बिक्री भी बढ़ जाए। Remember, an advertisement is a play of words. It must be very attractive to catch the eye of the reader. बच्चों विज्ञापन मैं आपको बता दूं very short piece of writing है। मैंने बताया चार नंबर का आता है या तीन नंबर का भी आता है, तो बहुत छोटा होगा, ऑब्वियस सी बात है, लेकिन उस छोटे से में इतनी ज़्यादा इंटरेस्टिंग आप बातें लिख दें कि जो सामने वाला है, जो उस विज्ञापन को पढ़ रहा है, क्योंकि हम केवल राइटिंग वाले Advertisements यहाँ पर करने वाले हैं, वो पढ़ के इतना ज़्यादा उत्साहित हो जाए कि उसे तो ये सामान खरीदना ही खरीदना है। तो बच्चों की पॉइंट्स जो आपको याद करने हैं वो आप ध्यान रखेंगे। नो यूज़ ऑफ ग्रामर, आपको एडवर्टाइजमेंट बनाते हुए ग्रामर, टेंस से कोई मतलब नहीं है, आपको कुछ फ्रेजेस में ही बात को लिखना है, इसलिए is, am, are, was, were, has, have, had, इन सब का कोई भी यूज़ आप नहीं करेंगे। केवल वर्ड्स का वोकेबलरी होनी चाहिए आपके पास, वर्ड्स का आप यूज़ करेंगे, कोई ग्रामर का यूज़ नहीं होगा। Second is should not exceed 50 words as per given word limit. बच्चों वर्ड लिमिट होती है राइटिंग स्किल में, ये नहीं होता कि हम दो दो तीन तीन पेज भराएं एक चीज़ के लिए। प्रॉपर हमें हर पेपर के अंदर वर्ड लिमिट दी हुई होती है और एडवर्टीजमेंट की वर्ड लिमिट होती है 50 वर्ड्स। अगर मैं आम सी भाषा में बात करूं चार पांच लाइन, उससे ज़्यादा बड़ा नहीं होना चाहिए। और आपके पेपर में भी दिया होता है कि इतने वर्ड्स में आप इसको रखें, उतने ही वर्ड्स में सीमित रखना चाहिए आपको, उससे एक्सीड नहीं करना चाहिए, उससे ज़्यादा आगे नहीं जाना चाहिए। Should be inside box because it makes it attractive and catchy. बच्चों ये बात तो आप बिल्कुल अच्छे से अपने दिमाग में बिठा लें कि विज्ञापन हमेशा बॉक्स के अंदर होगा। आपको पेंसिल से चारों ओर एक बॉक्स लगाना है, वो पूरा विज्ञापन, पूरा एडवर्टीजमेंट लिखने के बाद इसके अलग से मार्क्स मिलते हैं। तो आप ये पॉइंट तो बिल्कुल अच्छे से ध्यान में रखें। Heading should be in bold and catchy letters. बच्चों, विज्ञापन की, एडवर्टीजमेंट की एक हेडिंग होगी जो बोल्ड, मोटे मोटे अक्षरों में लिखी हुई हो और अपर केस में, कैपिटल लेटर्स में लिखी हुई हो, उसके सारे के सारे लेटर्स कैपिटल होने चाहिए। ये तो आपको बिल्कुल पॉइंट्स रट लेने हैं। अब मैं आपको बताऊंगी फॉर्मेट बिल्कुल अकॉर्डिंग टू सीक्वेंस कि हमें क्या करना है। ये देखिए बच्चों format. It should begin with heading in bold और अपर केस लेटर्स। सबसे पहले नाइन टाइप्स के मैं यहाँ पर एडवर्टीजमेंट कराऊंगी, उन सब की हेडिंग भी आपको बताऊंगी। वो हेडिंग हमेशा सबसे ऊपर बीच में लिखनी है, कैपिटल लेटर्स में लिखनी है, थोड़ी बोल्ड, उसको मोटा मोटा कर दें, उस पर दो तीन बार पेन को आप उजाल देंगे, फेर देंगे उसके ऊपर, तो वो बोल्ड अपने आप हो जाएगी। आपको पता है बोल्ड डार्क कर दें मतलब उसको। तो पहला काम हमारा है हेडिंग लिखना, ठीक है। बोल्ड कैपिटल लेटर्स में हम बीच में हेडिंग लिखेंगे, टाइटल लिखेंगे हमारे एडवर्टीजमेंट का। फिर बच्चों, do not make full sentences. मैंने आपको अभी शुरू में बताया था जो आपको पॉइंट्स याद करने हैं उनमें पूरी पूरी लाइन हमें नहीं लिखनी। हमें ग्रामर का is, am, are, was, were, has, have, had, इन चीज़ों का यूज़ नहीं करना। हमें पूरे पूरे सेंटेंसेस यहाँ पर नहीं लिखने हैं। The prescribed limit is 50 words and in order to make your advertisement loaded with information about the topic, you have to manage your words carefully. आपके पास केवल 50 शब्दों के अंदर लिखने के लिए एडवर्टीजमेंट आता है, तो आपको ध्यान में रखना है कि आप क्या लिखेंगे, कैसे लिखेंगे। कम शब्दों में अट्रैक्टिव पॉइंट्स आपको लिखने हैं, कैची पॉइंट्स आपको लिखने हैं। एक्स्ट्रा बिल्कुल जो टॉपिक से संबंधित बातें ना हो उनको हम नहीं लिखेंगे। ग्रामर का भी यूज़ हम नहीं करेंगे क्योंकि वो केवल वर्ड लिमिट को एक्सीड करेंगे। तो ये आप दो पॉइंट यहाँ पर ध्यान रखेंगे फॉर्मेट के लिए। आगे चलते हैं। Always add contact details in the end, either in form of contact number, email ID or both. They are generally given in the question. तो बच्चों, राइटिंग स्किल में आप हर बार इस चीज़ को ध्यान रखें कि आपको लिखने के बाद, एडवर्टीजमेंट लिखने के बाद अपना कॉन्टैक्ट ज़रूर देना है। कॉन्टैक्ट में क्या क्या आएगा बच्चों? आपका नाम, आपका मोबाइल नंबर और आपकी ईमेल आईडी, ठीक है। ये आपको अपने खुद के नहीं लिखने हैं, ये पेपर में आपको दिए हुए होंगे। जैसे you are Rahul Rahuli, your mobile number is this and you live at that place. तो वो चीज़ें ही आपको यूज़ करनी है जो क्वेश्चन में दी हुई हो। नहीं दी हुई होती तो बच्चों एक्स वाई जेड और कुछ भी nine one zero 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 इस तरह से आप मोबाइल नंबर को लिख देंगे, ठीक है। कभी भी हमें पर्सनल कोई भी इंफॉर्मेशन अपनी डिस्क्लोज नहीं करनी होती है पेपर के अंदर, जो दिया है वो लिखना है। ये मैं आपको आगे भी बताऊंगी जब मैं आपको एडवर्टीजमेंट सॉल्व कराऊंगी।
Remember, nowhere in the answer you require to mention your own personal details. समझ गए ना बच्चों? कभी भी अपना खुद का नाम, खुद का पता, खुद का मोबाइल नंबर नहीं लिखना होता हमें। इधर हमें पेपर में मिल जाएगा कि you are this, you are that, नाम आपका कोई होगा वो लिखना है। वो नहीं दिया होता तो एक्स वाई जेड और nine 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 ये भी आप कर सकते हैं। कोई भी फेक सा मोबाइल नंबर आप लिख सकते हैं। तो ध्यान रखें, एडवर्टीजमेंट में हमेशा आपको कॉन्टैक्ट देना है, नाम देना है, मोबाइल नंबर देना है और ईमेल आईडी हो सके अगर दी हुई है तो वो भी आप दे सकते हैं। It should always be in a box made with sharpened pencil. बच्चों, एडवर्टीजमेंट लिखने के बाद हमने हेडिंग लिख दिया कैपिटल लेटर में, हमने अपना कंटेंट लिख दिया, लास्ट में हमने अपना कॉन्टैक्ट लिख दिया, हमारा एडवर्टीजमेंट हो गया पूरा। लेकिन ये पूरा नहीं हुआ, एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ रह गई, बॉक्स बनाना। एडवर्टीजमेंट हमेशा बॉक्स के अंदर ही होगा, आप इस चीज़ को ध्यान रखें। पेंसिल से या पेन से जो भी आपके पास अवेलेबल हो उसे लास्ट में स्केल का यूज़ करते हुए एक बॉक्स ज़रूर ज़रूर बनाना है आपको। It should be neat and clean with good presentation. साफ सुथरा सुंदर होना चाहिए, ब्यूटीफुल होना चाहिए, अट्रैक्टिव होना चाहिए। Practice a lot of advertisements because practice makes the man और woman for that matter perfect. तो बच्चों, बहुत सारे एडवर्टीजमेंट्स आप बोर्ड की साइट पर जाएं, वहाँ पर प्रीवियस पेपर्स मिल जाएंगे, उनको डाउनलोड करें, उनमें देखें, बहुत सारे एडवर्टीजमेंट्स आए हुए होते हैं, आप उनको सॉल्व करके देखें, खुद बना के देखें, because practice makes a man और वुमन परफेक्ट। तो चलिए इस परफेक्शन को पाने के लिए आगे चलते हैं, क्योंकि मैं आपको बताने वाली हूँ नाइन मोस्ट इंपॉर्टेंट Advertisements जो रिपीटेडली पेपर में आते हैं और मुझे ऐसा लगता है कि आपके पेपर में भी उनमें से कोई ना कोई आ ही जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। बच्चों, सबसे पहले बात करते हैं जहां से मैंने शुरुआत की थी इस वीडियो की, एनी प्रोडक्ट। अब प्रोडक्ट में बच्चों कौन कौन से पेपर में आते हैं ध्यान से देखिए, क्योंकि ये आते हैं। शैम्पू का आता है बच्चों, शूज़ का आता है, कार का आता है, फ्रिज का आता है, वॉशिंग मशीन का आ जाता है, स्कूटर का आता है, कार का आता है। समझ गए ना आप? कोई भी प्रोडक्ट जो भी आपको बेचना हो, कुछ भी हो सकता है वो। और ये जो मैंने लिखे हुए हैं ये आमतौर पर आते हैं, मैंने बोर्ड के पेपर्स देखकर यहाँ पर इनको मेंशन किया है। अब बच्चों इसको कैसे करेंगे? अब किसी भी चीज़ की क्वालिटीज़ हमें बतानी है, हमें कैची फ्रेजेस का यूज़ करना है, लोगों का ध्यान आकर्षित करना है। तो बच्चों प्रोडक्ट के लिए मैंने कुछ बारह पॉइंट्स बना रखे हैं। बारह पॉइंट्स, it means बारह लाइन। तो आप उनमें से कोई भी पाँच छः लाइन याद करें या बारह की बारह कर लें, क्योंकि कोई किसी में यूज़ हो जाएगी, कोई किसी में यूज़ हो जाएगी। और ये बारह पॉइंट्स आपको बहुत हेल्प करने वाले हैं। इन बारह पॉइंट्स को लर्न करते ही आप किसी भी प्रोडक्ट का एडवर्टीजमेंट आसानी से बना सकते हैं। मैं आपको समझाती हूँ ये बारह, ज़रूर आप इनको नोट कर लें और इनको याद कर लें। First is most economical. Economical mean ज़्यादा महंगा नहीं है, बिल्कुल पॉकेट फ्रेंडली है, सस्ता है। पॉकेट फ्रेंडली वर्ड भी आप यूज़ कर सकते हैं, पॉकेट फ्रेंडली।
सेकंड, अ कंपनी प्रोडक्ट, एक कंपनी का प्रोडक्ट है। Third, a quality product, quality है प्रोडक्ट के अंदर, बढ़िया प्रोडक्ट है। अवेलेबल इन मैनी कलर्स, बहुत सारे रंगों में उपलब्ध। अब बच्चों ये जो पॉइंट है ना, ये सब में नहीं जा सकता, क्योंकि देखो शैम्पू का आ गया मान लो, तो वो बहुत सारे रंगों में थोड़े ना मिलता है बच्चों, है ना। तो ये आप देख कर डालेंगे पॉइंट कि कौन सा पॉइंट किस हमारे इसके साथ मिल जाएगा जो हमारे पास आया है बनाने के लिए प्रोडक्ट। अब मान लो आ गया शूज़, तो वो हो सकता है अवेलेबल इन मैनी कलर्स, लेकिन शैम्पू नहीं हो सकता बच्चों। बेस्ट क्वालिटी, ये हर प्रोडक्ट के साथ चल जाएगा, best quality. Buy one get one free, एक खरीदो एक मुफ्त पाओ। बच्चों ये भी ध्यान देने वाला पॉइंट है। अब मान लो कार मैं बेच रही हूँ, अब मैं क्या एक के साथ एक फ्री दे दूंगी कार? बताओ, नहीं दे सकती ना बच्चों। तो फिर ऐसी चीज़ जो छोटी है, जो एक के साथ एक फ्री मिल सकती है, जैसे सोप का आता है कई बार पेपर के अंदर, तो सोप आप देख सकते हैं एक के साथ एक फ्री, तो उसमें इस पॉइंट को आप यूज़ करें, buy one get one free. कहने का मतलब है छोटी चीज़ों के लिए ये पॉइंट चल जाएगा, बड़ी चीज़ों के लिए नहीं चलेगा। फ्रिज के लिए buy one get one free बताइए चल जाएगा क्या? नो। वॉशिंग मशीन नो। लेकिन अगर मैं बात करूं किसी छोटी सी चीज़ की, जैसे टूथपेस्ट, चल जाएगा ना बिल्कुल, एक के साथ एक फ्री हम दे देंगे। तो ये पॉइंट आप ध्यान से यूज़ करेंगे। Matchless in comfort and durability. Durability होती है बच्चों चलने वाली चीज़ कि लंबी चलेगी, अच्छे से चलेगी। कंफर्ट मीन आरामदायक है। Eighth, available at all leading stores, सारे लीडिंग स्टोर्स पे उपलब्ध है, ये हर किसी में चल जाएगी point. Buy one and feel the difference, एक खरीदे और खुद डिफरेंस को महसूस करें, बदलाव को महसूस करें, ये भी सबके साथ चल जाएगी। एट वेरी रीजनेबल रेट्स, ये बच्चों वही है मोस्ट इकोनॉमिकल। अगर आपको ये दूसरा भी याद करना है आप ये भी कर सकते हैं, बिल्कुल सही दामों पर उपलब्ध है। कॉन्टैक्ट द नियरेस्ट डीलर, अपने नियरेस्ट डीलर बेचने वाले से संपर्क करें। और लास्ट पॉइंट है बच्चों, at its purchase a gift is free so hurry, इसकी खरीदारी पर एक गिफ्ट मुफ्त मिलेगा, तो जल्दी करें, जल्दी करें, जल्दी करें। अब बच्चों ये लास्ट पॉइंट जो मैंने कहा कार के साथ, बड़ी चीज़ों के साथ चलेगा ये बहुत अच्छे से, कार के साथ, फ्रिज, वॉशिंग मशीन, स्कूटर की इसकी खरीदारी पर एक गिफ्ट मिलेगा, तो जल्दी करें। तो बड़ी चीज़ों के साथ आप ये ट्वेल्थ पॉइंट यूज़ करें, और छोटी चीज़ों के साथ जो हमने अभी सिक्स पॉइंट यहाँ पर मेंशन किया था, buy one get one free, आप उसको यूज़ करें। तो I hope ये बारह के बारह पॉइंट्स आपको अच्छे से समझ में आ गए होंगे, क्योंकि ये बारह के बारह पॉइंट्स में से आप कोई भी पाँच, छः, सात जो भी आपको ठीक लगे अकॉर्डिंग टू वर्ड लिमिट आप अपने प्रोडक्ट में यूज़ करें। अब हम एक करके देखते हैं, बोर्ड में आया हुआ मैंने आपके लिए लिया है, और मैं इन बारह में से ही कुछ पॉइंट्स को सिलेक्ट करके उस बनाऊंगी प्रोडक्ट को। तो हमारे पास है टेंथ में आता है ये most probably draft an advertisement for Slexo chappal. बच्चों रिलैक्सो की कॉपी हो गई, स्लैक्सो चप्पल, बोर्ड में यही वर्ड आया हुआ था तो मैंने यही यूज़ किया है। तो देखिए कैसे बनाएंगे। सबसे पहले हम बना देंगे एक बॉक्स। बॉक्स बहुत ज़रूरी है, इसके मार्क्स मिलते हैं आपको अलग से। फिर हम हेडिंग देंगे। हेडिंग में क्या दे देंगे, उसी प्रोडक्ट का नाम दे देंगे जो हमारे पास आया हुआ होगा। तो मेरे पास यहाँ पर आया हुआ था स्लैक्सो चप्पल। अब आप देख सकते हैं मैंने कैपिटल में बोल्ड करके लिख दिया है स्लैक्सो चप्पल, ठीक है। अब बच्चों स्टार्स, बुलेट्स, हम कहते हैं ना बुलेट्स एंड नंबरिंग्स, आप उनका यूज़ करेंगे। वन टू थ्री पॉइंट का यूज़ मत करना। कैची होना चाहिए, अट्रैक्टिव होना चाहिए। तो कभी सर्कल बना दिया, कोई स्टार बना दी, कोई हट बना दिया, ये जो चीज़ है ना वो भी आप छोटी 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 बना सकते हो, अच्छी लगती हैं। तो इस तरह से आप पॉइंट्स को सिलेक्ट करेंगे। मैंने सिलेक्ट किए मोस्ट इकोनॉमिकल चप्पल है ना, बिल्कुल सस्ते पॉकेट फ्रेंडली दामों में उपलब्ध है। अ कंपनी प्रोडक्ट, कंपनी का प्रोडक्ट है Slexo company. A quality product, quality का प्रोडक्ट है। अवेलेबल इन मैनी कलर्स, कई रंगों में उपलब्ध। बच्चों चप्पल तो बहुत सारे रंगों में उपलब्ध होती हैं, आपको पता ही है, तो काफ़ी रंगों में उपलब्ध है। बेस्ट क्वालिटी है। Matchless in comfort and durability, चलने वाली चीज़ है, बहुत कंफर्टेबल है। Available at all leading store, अच्छे बड़े सारे स्टोर्स के ऊपर जूतों के ये उपलब्ध है। Buy one and feel the difference, एक खरीदें और खुद बदलाव महसूस करें। एट रीजनेबल रेट्स, बच्चों ये रिपीटेड ही है, आप कोई भी एक इनमें से यूज़ कर लें, बिल्कुल सही उपयुक्त दामों में उपलब्ध है। कॉन्टैक्ट द नियरेस्ट डीलर, अपने नियर डीलर से संपर्क करें। At its purchase a gift is free, so hurry. इसकी खरीदारी पर एक गिफ्ट आपको मिलेगा, तो जल्दी करें। ये आप किसी में भी डाल दें और सो हरी को इस तरह से बीच में कर दें तो अट्रैक्टिव सा लगता है। बच्चों प्रोडक्ट में एक बात मैं आपको कहना चाहूँगी, स्पेसिफिकली जिन बच्चों की ड्राइंग अच्छी है वो ज़रूर ज़रूर बना के आए। उस जो भी आइटम आपके पास प्रोडक्ट आया हुआ है उसकी पिक्चर अगर आप बना सकते हैं तो। देखिए मैंने भी यहाँ पर चप्पल की छोटी सी पिक्चर ड्रॉ करने की कोशिश की है। क्यों की है मैंने, मैं आपको क्यों कह रही हूँ करने के लिए, इफ़ यू हैव टाइम और आपको बनाना आता है तो आप ज़रूर बनाएं, क्योंकि इससे हमारा जो एडवर्टीजमेंट है वो अट्रैक्टिव लगेगा, सुंदर लगेगा, वो ध्यान अट्रैक्ट करेगा खरीदने वाले का भी और एग्जामिनर का भी, जो आपके पेपर को चेक करने वाला है ना उसका भी करेगा। ठीक है, तो ये हो गया हमारा प्रोडक्ट का। आई होप आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। इस तरह से आप एक प्रोडक्ट का बना के खुद देखिए। चेतक स्कूटर, ये भी टेंथ में आया हुआ मैं आपको बता रही हूँ बोर्ड में, खुद बना के देखिएगा इन बारह पॉइंट्स को यूज करके और अपने अपने इंग्लिश टीचर्स को भेजिएगा। Chetak scooter, draft and advertisement for Chetak scooter. चलिए बच्चों, अगले दो बहुत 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 इंपॉर्टेंट हैं हर क्लास के लिए, और वो दो हैं situation vacant and situation wanted. ठीक है, अब ये दो होते क्या है मैं आपको समझाती हूँ वन बाय वन। पहले बात करेंगे सिचुएशन वेकेंट की। वेकेंट क्या होता है? अरे आज तो इंग्लिश वाली मैम नहीं आई, हमारा पीरियड वेकेंट है, सुना है ना आपने, बच्चे बात करते हैं, वेकेंट मीन्स खाली है, ठीक है। तो सिचुएशन वेकेंट मीन्स जगह खाली है, जगह खाली है मीन्स नौकरी के लिए जगह खाली है। और ये बच्चों बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट एडवर्टीजमेंट है, ये आमतौर पर पेपर में आता ही आता है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो आप ध्यान से सुनेंगे। सिचुएशन वेकेंट किस किस बारे में आता है, किस किस की जगह हो सकती है खाली, जैसे क्लर्क की, टीचर की, टीचर का ट्यूटर भी हो सकता है, ये word T U T O R, ये दोनों आते हैं, सुपरवाइज़र की, रिसेप्शनिस्ट की, इंजीनियर की, डॉक्टर की, और ये जो मैंने लिखे हुए हैं ये आमतौर पर पेपर में आते हैं, मैंने वही लिखे हुए हैं। सेल्समैन, बच्चों ये मैं यहाँ पर मेंशन करना भूल गई, सेल्समैन का भी बहुत बार पेपर में आता है। टीचर और सेल्समैन तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है बोर्ड पॉइंट ऑफ व्यू से। तो जगह खाली है, हमें ज़रूरत है या तो क्लर्क की या टीचर की या ट्यूटर, सेल्समैन, सुपरवाइज़र, रिसेप्शनिस्ट, किसी की भी हो सकती है। तो कैसे बनाएंगे हम सिचुएशन वेकेंट का? सबसे पहले बॉक्स बना देंगे और हमारी हेडिंग लिख देंगे कैपिटल लेटर में सिचुएशन वेकेंट, जगह खाली है। अब बच्चों ध्यान से सुनिएगा, बहुत ध्यान से इसलिए भी सुनिएगा क्योंकि सिचुएशन वेकेंट और सिचुएशन वांटेड में मैं सेम लाइंस यूज़ करूंगी, आपको बहुत ज़्यादा या-, याद करने की ज़रूरत नहीं होगी। एक दो पॉइंट्स को आप चेंज करेंगे और हमारे दोनों ही Advertisements बन जाएंगे, तो बहुत ध्यान से सुनेंगे। सिचुएशन वेकेंट, उसके बाद एक लाइन छोड़ देंगे, फिर लिखेंगे wanted a well qualified and experienced dash, ठीक है। ये डैश क्यों है बच्चों, यहाँ पर आप भर देंगे जो भी आपके पेपर में आया होगा। जैसे मान लीजिए इंग्लिश टीचर चाहिए आपको, ठीक है, तो wanted a well qualified and experienced English teacher. Salesman आया हो तो wanted a well qualified and experienced salesman, जो भी वर्ड आपके पेपर में आया हो उस ब्लैंक के अंदर आप उसको फिल कर देंगे। वेल क्वालिफाइड मीन्स पढ़े लिखे, एक्सपीरियंस मीन्स अनुभवी, जिन्हें अनुभव है काम करने का। मेल और फीमेल वो कोई भी हो सकता है, मेल भी और फीमेल भी। मिनिमम फाइव इयर्स एक्सपीरियंस, हमें चाहिए कम से कम पाँच साल का अनुभव उस आदमी के पास होना चाहिए। Fluency in speaking English and Hindi both, वो फ्लुएंट हो, बहुत अच्छे से बोल पाए इंग्लिश भाषा भी और हिंदी भाषा भी। Knowledge of computer is must, computer का ज्ञान तो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। Salary negotiable, salary negotiable means बातचीत करके हम डिसाइड कर लेंगे, जितना उस व्यक्ति के अंदर अनुभव होगा, जितनी वो योग्यता रखता होगा, उतनी उसको सैलरी वो लोग दे देंगे, बातचीत करके वो सॉल्व हो जाएगी। Perks and incentives will also be provided. Perks means positive चीज़ें, यानी कि खर्चा इधर उधर का आने जाने का जो भी है, इंसेंटिव्स वो भी दिए जाएंगे। Apply within fifteen days with complete biodata. पंद्रह दिनों के अंदर इस विज्ञापन को पढ़ने के, मतलब जो डेट दी होती है ना जब ये पब्लिश हुआ है, उसे पंद्रह दिनों के अंदर आप अप्लाई करें। अपना पूरा बायोडाटा, जिसमें नाम, पिताजी का नाम, एड्रेस, कॉन्टैक्ट नंबर सब कुछ होता है, क्वालिफिकेशन वगैरह, उस बायोडाटा के साथ दें। कॉन्टैक्ट, अब बच्चों ध्यान दें, मैंने एक्स वाई जेड लिखा है। पेपर में अगर आपका नाम दिया हुआ है, जैसे you are Sohan.
तो फिर यहाँ पर एक्स वाई जेड की जगह होगा बच्चों सोहन। नहीं दिया हुआ है तो हमें खुद का नाम नहीं लिखना, हमें लिखना है X Y Z. Mobile number लिख के आना nine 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 ten times nine लिख दो, नाइन लगा के नाइन टाइम्स जीरो लिख दो, मतलब कोई भी फेक आप मोबाइल नंबर लिख के आना। और नीचे ईमेल आईडी कोई भी फेक लिख सकते हो, पेपर में दी हुई हो तो वो भी लिख सकते हो, और बॉक्स कर देंगे हम बंद। तो ये हो गया बच्चों सिचुएशन वेकेंट का। अब इन लाइंस को आप ध्यान देना क्योंकि अब मैं बताऊंगी सिचुएशन वांटेड और मैं इन्हीं चीज़ों का यूज़ करूंगी। अब देखिए बच्चों, सिचुएशन वांटेड इसमें क्या होता है, सिचुएशन वेकेंट में तो जगह खाली है, आ जाओ भाई नौकरी के लिए। लेकिन सिचुएशन वांटेड मीन्स मान लो मैं टीचर हूँ और मैं जॉब नहीं करती, मुझे चाहिए कि मेरे को कोई जॉब मिल जाए, तो मैं खुद अपना विज्ञापन छापूंगी कि मुझे नौकरी चाहिए। वांटेड मीन्स चाहिए, जगह चाहिए, नौकरी चाहिए। और मैं अपने बारे में बताऊंगी कि मैं, देखो यही वर्ड्स यूज़ करूंगी मैं, देखो यहीं से बताती हूँ, मैं वेल क्वालिफाइड हूँ, मैं एक्सपीरियंस्ड हूँ, मेरे पास इतने सालों का एक्सपीरियंस है, मैं फ्लुएंट बोलती हूँ इंग्लिश भी हिंदी भी, मुझे नॉलेज है कंप्यूटर की भी, सैलरी मुझे इतनी चाहिए या नेगोशिएबल वर्ड भी मैं यूज़ कर सकती हूँ, और मेरे कॉन्टैक्ट नंबर पर आप मेरे को संपर्क करें। थोड़ा सा चेंज होगा, वही की वही बातें हम यूज़ करेंगे जो मैंने यहाँ पर यूज़ की है सिचुएशन वेकेंट में। तो चलिए करते हैं सिचुएशन वांटेड, यानी कि मैं हूँ और मुझे कोई नौकरी चाहिए। तो सबसे पहले बॉक्स बना देंगे बच्चों और फिर सिचुएशन वांटेड, और उसके बाद लिखेंगे a well qualified and experienced dash is looking for job. Dash में बच्चों आ जाएगा, आप जो भी हो वो आपको मिलेगा, वो आपको लिखना है। B A honours English topper, age 25 years, fluent in speaking English and Hindi both, experienced in working in a private school for more than 5 years, expected salary rupees 30K, 30K means 30,000, interested may contact X Y Z, mobile number, email I D. तो बच्चों देखो मैंने बताया कि मैं वेल क्वालिफाइड हूँ, मैं एक्सपीरियंस्ड हूँ और मैं टीचर हूँ, ठीक है। Teacher is looking for a job. B A honours कर रखी है मैंने, इंग्लिश की टॉपर हूँ, मेरी एज है 25, मैं फ्लुएंटली बोलती हूँ इंग्लिश हिंदी दोनों, मैं अनुभवी हूँ एक प्राइवेट स्कूल में, मैंने मोर देन 5 ईयर्स मैंने पढ़ाया है। मुझे यहाँ पर आप एक्सपेक्टेड सैलरी या सैलरी नेगोशिएबल भी कर सकते हैं, एक्सपेक्टेड सैलरी आपको जितनी भी चाहिए आप वो लिख सकते हैं, और इंटरेस्टेड कांटेक्ट कर सकते हैं। मेरा नाम है, मेरा मोबाइल नंबर है और मेरी ईमेल आईडी है। तो आप समझ गए दोनों को, वेल क्वालिफाइड दोनों में यूज़ होगा, एक्सपीरियंस्ड होगा सिचुएशन वेकेंट में, एक्सपीरियंस आपको बताना होगा सिचुएशन वांटेड में, फ्लुएंसी सिचुएशन वेकेंट में, मैं फ्लुएंट हूँ सिचुएशन वांटेड में, दोनों में सैलरी भी आएगी। हमें सिचुएशन वेकेंट में अप्लाई करना है और हमें कांटेक्ट करेंगे सिचुएशन वांटेड के अंदर, ठीक है। तो I think ये दोनों क्लियर है। आगे चलते हैं थर्ड पे, फॉर सेल, आपको बेचनी है, क्या क्या हो सकता है, कार, बाइक, स्कूटर, इनके लिए मैं बता रही हूँ। सबसे पहले बॉक्स बनाएंगे, फॉर सेल लिखेंगे, फॉर सेल are dash, Dash means Swift Dzire आ गई मान लो, for sale a Swift Dzire car, colour red, आप कलर मेंशन करें, ब्लू ब्लैक जो भी है, मॉडल 2018, साल आप बदल सकते हैं। ऑनर ड्रिवन, ऑनर ही चलाता है उसे, कोई और नहीं चलाता। इन गुड कंडीशन, बच्चों ऐसे लिख दोगे कबाड़ा है तो कोई लेगा क्या, तो हमें अच्छा ही बताना पड़ेगा ना। In good condition with all four two brand new tyres. अब बच्चों फोर और टू का क्या मतलब हुआ, अगर कार का है तो आप फोर टायर्स लिखेंगे, बाइक का आएगा तो टू टायर्स लिखेंगे। बिल्कुल नए ब्रांड न्यू कंडीशन में टायर हैं। ओनली ट्वेंटी थाउजेंड किलोमीटर्स चली हुई गाड़ी है। विद लेदर सीट कवर्स। अब बच्चों ये लाइन केवल आप ना कार में लिखेंगे क्योंकि सीट कवर्स कार में होते हैं, बाइक में नहीं होते। सोनी म्यूजिक सिस्टम कार में होता है एंड जीपीएस फिटेड ये भी कार में होता है, सीएनजी फिटेड भी कार में होता है, तो इनको आप बाइक में ना यूज़ करें, ध्यान दें। Expected price rupees dash lakhs, जितने भी आप लैख लेना चाहते हो, बाइक ध्यान करें आप थाउजेंड में बेचेंगे, कार लैक्स में बिकेगी। Contact at the phone number given below nine A M to six P M only, ये आप कर सकते हैं। फॉर फर्दर डिटेल्स कॉन्टैक्ट और इंटरेस्टेड में प्लीज़ कॉन्टैक्ट, ये लाइंस भी आप यूज़ कर सकते हैं, वही एक्स वाई जेड और मोबाइल नंबर। अब बच्चों फॉर सेल के लिए हमारे पास प्लॉट, हाउस और फ्लैट भी आते हैं, उनको कैसे करेंगे? पहले बॉक्स बनाएंगे for sale, available flat number, plot number, house number, आप अकॉर्डिंग टू स्टेटमेंट एक ही चीज़ को चूज करना और फिर उसका एड्रेस भी अगर दिया हो तो वो वहाँ पर लिख दें। With two bedrooms having attached bathrooms, car parking available, दो बेडरूम है, अटैच्ड बाथरूम है, कार पार्किंग भी अवेलेबल है, पार्क फेसिंग है, सामने ही पार्क है, अच्छा नज़ारा आपको देखने को मिलेगा, बेस्ट लोकेशन है, फ्रेंडली नेबर्स हैं, पड़ोसी बहुत अच्छे हैं, twenty four hour power and water supply, चौबीस घंटे पानी बिजली की सप्लाई आपूर्ति होती है, low maintenance charges and reasonable price. For further details contact X Y Z mobile number. Charges low maintenance है, काफ़ी रीजनेबल प्राइस पे आपको मिल रहा है। अधिक जानकारी के लिए इस व्यक्ति से इस मोबाइल नंबर पर संपर्क करें। तो बच्चों ये हो गया प्लॉट, हाउस और फ्लैट के लिए। सिक्स आते हैं बच्चों टू लेट, किराए के लिए उपलब्ध है। अब मान लीजिए यही चीज़ें आ जाती हैं किराए के लिए, फ्लैट, हाउस, प्लॉट, शॉप, ये सब आती हैं, तो उनको कैसे करेंगे? ये दोनों भी बेटा मैं सेम बताऊंगी आप लोगों को। To let, available on rent, बच्चों पहले ये था ना अवेलेबल फ्लैट नंबर, बस एक वर्ड ऐड कर देना अवेलेबल ऑन रेंट बेसिस, ये चीज़ ऐड कर देना, बाकी सेम रहेगा। Available on rent basis, flat number, plot number, house number, this, वैसे ही आपको एक चीज़ चूज करनी है जो आपको पेपर में पूछी गई है, बाकी आप सेम है। आप देखिए with two bedrooms having attached bathroom, car parking available, park facing, best location, friendly neighbours, twenty four hour power and water water supply. अब बच्चों ये लाइन काट देना, low maintenance charges and reasonable price, इसकी जगह लिख देना rent expected rupees fifteen thousand. For further details contact X Y Z and mobile number. तो आपके फिफ्थ और सिक्स भी सेम बन गए हैं, मैंने केवल दो चेंजेस कराए हैं, एक तो अवेलेबल ऑन रेंट बेसिस और लास्ट में रेंट एक्सपेक्टेड। चलिए आगे चलते हैं। सेवेंथ, Lost and found specifically lost का आता है। लॉस्ट में क्या क्या आता है? बैग गुम हो गया, वाटर बॉटल गुम हो गई, वॉच गुम हो गई, पर्स गुम हो गया, वॉलेट गुम हो गया, मोबाइल गुम हो गया। तो सबसे पहले हम बॉक्स बनाएंगे और लिख देंगे एक बार या तीन बार, या लॉस्ट एंड फाउंड भी लिख सकते हैं। Lost, lost, lost. Lost a dash, बच्चों lost a watch, lost a bag, lost a mobile. फिर आप कलर बता देंगे उसका कि किस कलर का था। ऑन, फिर कोई डेट लिख देंगे, एट कोई टाइम लिख देंगे, कोई प्लेस लिख देंगे, नियर the bus stand, कुछ नियर का लैंडमार्क लिख देंगे। It contains things, अब वो थिंग्स आपको लिखनी पड़ेंगी। मान लो बैग गुम हो गया तो बैग में क्या क्या था, देखो जैसे मनी थी, गोल्ड चेन थी, ब्रेसलेट था, डॉक्यूमेंट्स थे, कार्ड्स थे, कुछ भी आप लिख सकते हैं। It contains documents, my credit cards, debit card, my marksheets. Finder is requested to contact at phone number mention below. जिसको भी प्राप्त हो, फाइंडर प्राप्त करने वाला, इस फोन नंबर पर संपर्क करें। The finder will be suitably rewarded. प्राप्त करने वाले को भी उचित इनाम दिया जाएगा। कोई यूं ही नहीं लौटाएगा बच्चों, हमें उनको फंसाना पड़ेगा कि भी हमारी चीज़ वापस दे दे, तेरे को भी इनाम मिल जाएगा। X Y Z mobile number, कोई नेम दिया हो तो वो नेम आ जाएगा बच्चों, ये आप ध्यान रखें, खुद का नाम हमें नहीं लिखना। आते हैं एट्थ और नाइन्थ, लास्ट है बच्चों ये। पहला रहेगा हमारा ब्राइड ग्रूम वांटेड, दूल्हा चाहिए, और नाइन्थ रहेगा ब्राइड वांटेड। ये भी मैं बिल्कुल सेम करवाऊंगी आपको, आप ध्यान देना। Bride groom wanted, wanted a suitable match, दूल्हा, ब्राइड ग्रूम होता है दूल्हा, वर चाहिए। Wanted a suitable match for a smart, educated, beautiful and cultured girl. अब बच्चों यहाँ पर देखो, ब्राइड चाहिए तो केवल हम एक ही चीज़ बदल देंगे। ब्यूटीफुल होती हैं लड़कियाँ, लड़के होते हैं हैंडसम, केवल एक ये वर्ड बदलेंगे और हमारे दोनों बन जाएंगे। देखो सुटेबल चाहिए मैच, स्मार्ट होना चाहिए, एडुकेटेड पढ़ा लिखा, ब्यूटीफुल होनी चाहिए लड़की, कल्चर्ड होनी चाहिए। अब देखो यहाँ का देखो, wanted a suitable match for a smart, educated, handsome and cultured boy. बस हमने हैंडसम बॉय किया और ब्यूटीफुल गर्ल की। M A English, M English यही किया हमने, देखो दूसरे में भी। हाइट फाइव टू, अब बच्चों लड़कियां थोड़ी छोटी होती हैं, लड़के थोड़े लंबे होते हैं, तो लड़की की मैंने फाइव टू बता दी, लड़के की मैंने फाइव एट बता दी। ए, ए, एज भी आप बढ़ा सकते हैं, लड़की की थोड़ी कम ट्वेंटी थ्री ईयर्स, लड़के की ट्वेंटी सेवन ईयर्स चाहिए। स्मॉल एडुकेटेड फैमिली, यहाँ भी बच्चों स्मॉल एडुकेटेड पढ़ी लिखी फैमिली है। बॉय इन गुड सर्विस और बिजनेस प्रेफर्ड, लड़का होना चाहिए एक अच्छी सर्विस में या बिजनेस करता हुआ। For further details contact X Y Z mobile number. और ये लाइन हम थोड़ी सी यहाँ पर चेंज कर देंगे, looking for similar status, for more details contact X Y Z mobile number. तो हमारे ब्राइड ग्रूम वांटेड वर चाहिए, ब्राइड वांटेड वधु चाहिए, बिल्कुल सेम बन गए। हमें दो तीन वर्ड चेंज करने हैं और हमारे मैट्रिमोनियल Advertisements भी बन गए हैं। तो बच्चों I hope आपको बड़ा मज़ा आया होगा मेरे साथ Advertisements Advertisements पढ़ने के लिए, और I hope आपको अच्छे से समझ में आ गए होंगे। ये नाइन के नाइन आप अच्छे से याद कर ले, बल्कि नाइन भी नहीं बने, मतलब ये लगा लो दो दो भी मैंने कई सेम सेम बना दिए, wanted situation, wanted situation vacant एक जैसे बन गए, मैट्रिमोनियल आपके एक जैसे बन गए, और टू लेट और फॉर सेल भी आपके एक जैसे बन गए। ठीक है, तो बहुत काम आने वाले हैं आपको ये, अच्छे से इनको याद कर ले और आई होप आपके बहुत अच्छे से मार्क्स आएंगे एग्जाम के अंदर। Thank you so much for watching. See you in next video. Take care children. This presentation was made by Pooja Sharma, lecturer in English, Government Senior Secondary School, Parnala, Block Bahadurgarh, District Jhajjar. See you. Bye.